सद्गुरु कई साल पहले जब मेरा बेटा बहुत छोटा था उसने मुझे स्वामी विवेकानन की लिखी एक किताब दी थी उन्होंने बताया की प्राचीन काल के गुरु किस तरह हजारों मील दूर से एक दूसरे से बात कर पाते थे सिर्फ विचारों के जरिये मूल रूप से ये ये मौडन इंटरनेट की तरह है कि किस तरह एक कम्प्यूटर किसी दूसरे कम्प्यूटर से संपर्क करता है अमेरिका में या यूरोप में या कहीं भी क्या आप मानते हैं कि इनसानी दिमाग को इस तरह ट्रेन किया जा सकता है कि वे दूर बैठे लोगों के दिमाग पर असर डाल सकें सिर्फ अपने दिमाग को सही फ्रिक्वेंसी पर ट्यून करके क्या ऐसा हो सकता है? क्या हम ये कला सीख सकते हैं? आप सेलफोन कमप्टियों को हराने की कोशिश कर रहे हैं ये सिर्फ दिमाग की बात नहीं है दिमाग या अंग्रेजी शब्द माइंड का मतलब आम तोर पर सिर्फ विचार प्रक्रिया से होता है विचार प्रक्रिया आपके दिमाग का सबसे उपर ही हिस्सा है मेरे ख्याल से योरोपी विचारों के कारण हमने विचार को कुछ ज़्यादा ही महत्व दे दिया है योगिक विज्ञान में हम इसे कोई महत्व नहीं देते कि आप अभी क्या सोच रहे हैं और महसूस कर रहे हैं क्योंकि आप आखिर क्या सोच सकते हैं आपने जो जानकारी कठा की है आप बस उसे रिसाइकल कर रहे हैं इसका कोई खास नतीजा नहीं आएगा जो भी आपके दिमाग की सतय पर है वो घूमता रहता है उसका कोई फायदा नहीं है अभी आप जो सोच रहे हैं वो दिमाग की सतय है दिमाग के और गहरे आया हम भी है संस्कृत भाशा में दिमाग की अलग-अलग अवस्थाओं का वर्णन करने के लिए कई सारे शब्द है लेकिन दिमाग का एक पहलू है समय की कमी के कारण मैं बाकी चीजों को छोड़ रहा हूँ दिमाग का एक पहलू है जिसे हम चित्त कहते हैं चित्त दिमाग की सबसे अंदरूनी परत है जो उस चीज के साथ आपको जोड़ता है जिसे हम चेतना या कॉंशिसनेस कहते हैं अगर आपका चित्त जागरूख हो जाए अगर आप अपने चित्पर जागरूकता के साथ एक हद तक नियंत्रन पालें तो आप अपनी चेतना तक पहुँच सकते हैं हम जिसे चेतना कह रहे हैं ये वो आयाम है जो न तो भौतिक है न एलेक्ट्रिकल है और न एलेक्ट्रोमैगनेटिक है ये भौतिक से अभौतिक आयाम का एक बहुत बड़ा परिवर्तन है एक अभौतिक आयाम ही अस्तित्तो का आधार है अभौतिक की गोद में ही भौतिक घटित होता है भौतिक एक छोटी सी घटना है इस ब्रह्मान में दो प्रतिशत से कम या एक प्रतिशत से भी कम भौतिक है, बाकी अभौतिक है इस अभौतिक आयाम के नाम के रूप में योगिक शब्दावली में एक खास ध्वनी का प्रयोग किया जाता है जो उस आयाम से जुड़ी हुई है आज कल ये सब काफी विकृत हो गया है हम इसे कहते हैं शी व जिसका अर्थ है वो जो नहीं है श्रेव यानी उपर बैठे किसी व्यक्ति की बात नहीं कर रहे हैं हमें कैसे आयाम की बात कर रहे हैं जो नहीं है मगर इसी आयाम की गोद में वो सब कुछ घटित होता है जो है तो अगर आपका चित्त थोड़ा भी सचेतन हो गया तो न सिर्फ किसी विचार को कहीं और पहुँचाने के आपकी ख्रमता बलकि और कुछ भी भेजना भी संभव है भौत एक स्तर पर कुछ भेजना भी संभव है तो क्या ऐसा हो सकता है? निश्चित तोर पर क्या हम अभी इन सबी लोगों को ये सिखा सकते हैं? सैध्धानतिक रूप से हाँ मगर क्या ये उसके लिए जरूरी तैयारी करेंगे? ये एक क्वेस्चन माक है एक बड़ी समस्या ये है कि हमारे एजुकेशन सिस्टम्स ऐसे हैं कि हमने अपने विचारों को इतना महत्वपून बना दिया है कि पहले तो उन्हें नीचे लाने में समय लगेगा उन्हें ये समझाने में बहुत समय लगेगा कि उनके विचार मूर्खता पून है क्योंकि हर कोई खुद को स्मार्ट समझता है मगर ज़्यादतर लोगों का सिर्फ फोन ही स्मार्ट होता है क्योंकि आपकी विचार प्रक्रिया सिर्फ उन सीमित जानकारियों का नतीजा है जिन्हें आपने इकठा किया है अगर मैंने दुनिया की सारी लाइबरेरियां पर डाली है तो भी ये बहुत सीमित है हम एक अणू को भी पूरी तरह नहीं जानते इतनी सारी वैग्यानिक होजों के बावजूत तो इतना हैसास काफी होना चाहिए हमें विनम्र बनाने के लिए कि हम चीजों का इस्तिमाल करना तो जानते हैं मगर ये नहीं जानते कि ये है क्या पूरा जीवन लग जाएगा उसकी मूल भूट चीजों को समझने में अगर लोग सबसे पहले इन चीजों को समझ लें जैसे उनके दिल के सनक आपने तो उसे मुर्खता पूर्ण कह दिया अगर वो ये भी समझ लें कि उनकी विचार प्रक्रिया और भावनाओं की समार्टनेस भी काफी मूर्खता पूर्ण है तो ये आसान हो जाता है फिर लोगों को ट्रेन करना आसान हो जाएगा ऐसा नहीं है कि अब मैं इस विचार को पैदा करके आपको देना चाहता हूँ ऐसे नहीं आपके सोचने से पहले चीजे घटित होंगी आपके लिए जो सबसे अच्छा है वो अपने आप आपके साथ हो जाएगा इससे पहले कि आप अपने दिमाग में उससे सोचें आपको कभी सोचना नहीं पड़ेगा कि आप क्या बनना चाहते हैं जीवन ही खुद को व्यवस्थित कर लेगा हड्डियों के इस डिब्बे से परे कि एक बुद्धी आपके लिए काम करना शुरू कर देगी आपने सुना होगा कि रामनुजम और बाकी लोगों ने बस देवी के साथ एक खिड़की खोली और वो इतने बड़े मैथमेटिशन बन गए कि आज भी वो लोग, सौ सालों बाद भी लोग उनकी बातों को समझने की कोशिश कर रहे हैं उन्होंने जो मैथमेटिकल कैल्गुलेशन्स दी थी वो ब्रहमान में ब्लैक होल्स के वर्णन का आधार है जब वो जीवित थे ब्लैक होल नाम का कोई शब्द नहीं था कोई उसके बारे में जानता तक नहीं था ब्लैक होल से हमारा मतलब समय और गुरुत्वाकर्शन के कर्व से होता है जिससे आधोनेक विज्ञान जूज रहा है उन्होंने उसके लिए mathematical background दिया जैसे जैसे वो कर्व बढ़ता है भौतिक अस्तित्व अनस्तित्व बन जाता है तो योग कार्थ भी यही है आप इस कर्व को इस तरह घटाते हैं कि जो बड़े पैमाने पर भौतिक होता है वो अभौतिक बन जाता है अभौतिक होने के बाद समय और स्थान कोई महत्व नहीं रखते जब समय और स्थान के समस्या नहों तो communication सहज ही हो जाता है